हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का मेरे YouTube channel Dharmendra Garg English classes में हार्दिक स्वागत है। Students, let me tell you, इससे पहले मैं टेंसेस के ऊपर सिक्स वीडियोस बना चुका हूँ। अगर आपको टेंसेस के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करनी है तो इससे पहले के मेरे सारे वीडियोस को अवश्य देखें। आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ टेंस पार्ट सेवेंथ, ये मेरा सेवेंथ नंबर का वीडियो है टेंस के ऊपर। तो आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ Past Perfect Tense के बारे में और उसके सभी महत्वपूर्ण यूजेस के बारे में विद एग्जाम्पल्स। तो चलिए अब हम बात करते हैं Past Perfect Tense के बारे में। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं कि construction of sentence in Past Perfect Tense, कि Past Perfect Tense का जो Past Perfect Tense के अंदर जो सेंटेंस, जो वाक्य होता है, उसका जो निर्माण है, जो कंस्ट्रक्शन है, वो किस तरीके से किया जाता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अफर्मेटिव सेंटेंस के बारे में, यानी साधारण जो वाक्य होते हैं उनमें। तो देखिए, अफर्मेटिव सेंटेंस में क्या होता है, हमें सबसे पहले सब्जेक्ट लगाना है। तो सब्जेक्ट सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, उसके बाद हमें हेड का यूज करना है और उसके साथ लगाना है वर्ब थर्ड और ऑब्जेक्ट। यानी सब्जेक्ट चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, दोनों के साथ ही हेड का यूज हमें करना है और हेड के बाद हमें लगाना है पास्ट पार्टिसिपल, यानी वर्ब की थर्ड फॉर्म को पास्ट पार्टिसिपल कहा जाता है। तो सब्जेक्ट सिंगुलर या प्लूरल, हेड और उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म और देन ऑब्जेक्ट। यह लिखा हुआ है कि third form of main verb बराबर पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म, मतलब मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म को ही पास्ट पार्टिसिपल कहते हैं। For example, Raju had left his house before sunset. तो यहाँ देखिए राजू सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो हेड के साथ हमने लीव की ये थर्ड फॉर्म है लेफ्ट, तो थर्ड फॉर्म का यूज किया है पास्ट परफेक्ट में सेंटेंस को बनाने के लिए। और यहाँ चिल्ड्रन एक प्लूरल सब्जेक्ट है, तो यहाँ पर भी देखिए हेड का यूज हुआ है और लेफ्ट वर्ब की थर्ड फॉर्म के साथ में। तो चाहे सब्जेक्ट सिंगुलर हो चाहे प्लूरल, दोनों के साथ समान रूप से हेड हेल्पिंग वर्ब का यूज किया जा सकता है। चलिए अब हम बात करते हैं नेगेटिव, यानी नेगेटिव सेंटेंस बनाने के लिए हमें क्या करना है। तो सब्जेक्ट सिंगुलर या प्लूरल, उसके बाद हेड लगाना है आपको और नॉट लगाना है सेंटेंस को नेगेटिव बनाने के लिए, और then third form of main verb हमें यूज करना है। Example, Raju had not left his house before sunset. तो यहाँ पर नॉट का यूज किया गया था नेगेटिव बनाने के लिए, तो हैड, नॉट और मेन वर्ब की third form. Next, children had not left their house before sunset. तो यहाँ पर चिल्ड्रन के साथ हैड और नॉट का यूज किया गया था और उसके बाद मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म। चलिए अब हम बात करते हैं इंट्रोगेटिव, यानी प्रश्नवाचक वाक्य का निर्माण कैसे करते हैं Past Perfect Tense में। तो हमें सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब लगाना है, तो हैड हेल्पिंग वर्ब जो Past Perfect Tense की होती है हमें सब्जेक्ट से पहले पुट करना है और उसके बाद third form of main verb हमें यूज करना है। तो had plus subject, third form of main verb, then object और सेंटेंस के अंत में हमें यूज करना है क्वेश्चन मार्क।
For example, had Raju left his house before sunset. तो यहाँ देखिए राजू से पहले हैड का यूज किया गया है और उसके बाद सब्जेक्ट राजू और then verb की थर्ड फॉर्म और सेंटेंस के अंत में क्वेश्चन मार्क। तो ये था इंट्रोगेटिव सेंटेंस कंस्ट्रक्शन। अब हम बात करते हैं इंट्रोगेटिव नेगेटिव यानी प्रश्नवाचक नकारात्मक वाक्य का कंस्ट्रक्शन कैसे करते हैं। तो यहाँ हमें सबसे पहले सब्जेक्ट से पहले हैड लगाना है और नेगेटिव बनाने के लिए सब्जेक्ट के बाद नॉट लगाना है और then verb की थर्ड फॉर्म ऑब्जेक्ट और then अंत में question mark. For example, had Raju not left his house before sunset. तो राजू से पहले हैड हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद राजू के बाद not, verb की थर्ड फॉर्म और सेंटेंस के अंत में क्वेश्चन मार्क। तो इस तरीके से Past Perfect Tense में इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस का जो कंस्ट्रक्शन है वो किया जाता है। तो अभी हमने बात की थी कि Past Perfect Tense में सेंटेंस जो कंस्ट्रक्शन होता है वो हैड हेल्पिंग वर्ब के रूप में और उसके बाद मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म जिसको पास्ट पार्टिसिपल भी कहते हैं उसका यूज किया जाता है। अब हम बात करते हैं Past Perfect Tense के सभी महत्वपूर्ण यूजेस के बारे में। तो देखिए सबसे पहला जो यूज है Past Perfect Tense का बहुत ही महत्वपूर्ण यूज है। देखिए Past Perfect Tense is used to express an action completed या फिनिश्ड। कंप्लीटेड का मतलब पूरा होना। तो Past Perfect Tense is used to express an action completed oblique finished before another action in the past. यानी पास्ट में दो एक्शन कंप्लीट होते हैं, लेकिन जो एक्शन पहले कंप्लीट हो जाएगा उसमें लगेगा Past Perfect Tense, और जो एक्शन बाद में कंप्लीट होगा उसमें हमें लगाना है simple past tense. Past Perfect Tense को पास्ट इन द पास्ट भी कहा जाता है। अब देखिए कैसे। Past Perfect Tense is used in the clause in which action finishes earlier. यानी Past Perfect Tense हमें उस क्लॉज में लगाना है जिसमें एक्शन पहले, अर्लियर माने पहले पूरा होगा, और पास्ट सिंपल टेंस हमें उस क्लॉज में लगाना है जिसमें एक्शन बाद में कंप्लीट होगा। और ये दोनों ही क्लॉजेज जो होंगे, ये दोनों ही क्लॉजेस किससे जुड़े रहेंगे? बिफोर से, कनेक्टर है, बिफोर का मतलब पहले, आफ्टर माने बाद में, या व्हेन का मतलब जब। तो बिफोर और आफ्टर और when connector से ये क्लॉजेज जुड़े रहते हैं। हिंदी में भी आप देख सकते हैं कि Past Perfect Tense का प्रयोग ऐसे कार्य के लिए किया जाता है जो भूतकाल में किसी दूसरे कार्य से पहले समाप्त हो गया है, अर्थात जो कार्य पहले समाप्त हो जाता है उसमें हम Past Perfect Tense लगाते हैं, और जो कार्य बाद में पूरा होता है उसमें हम सिंपल पास्ट टेंस का प्रयोग करते हैं। और ऐसे वाक्यों को जोड़ने के लिए बिफोर और आफ्टर और when connector का प्रयोग होता है। फॉर एग्जाम्पल देखिए कल्प्रिट, कल्प्रिट का मतलब अपराधी, तो culprit had run away before the police raided the house. अब देखिए बिफोर कनेक्टर है, अब इसका मतलब क्या है सेंटेंस का? देखिए अपराधी भाग गया पुलिस के मकान पर रेड करने से पहले। अब देखिए कौन सा एक्शन पहले हुआ, यानी कल्प्रिट, दोबारा सुन लीजिए, कल्प्रिट भाग गया पुलिस के मकान पर रेड करने से पहले। तो ऑफकोर्स कल्प्रिट वाला एक्शन पहले हुआ है कल्प्रिट के भागने का, तो इसलिए इस वाले क्लॉज में हमने Past Perfect Tense लगाया है हैड के साथ थर्ड। और जो बाद में एक्शन कंप्लीट हुआ है यहाँ रेड वाला, इसमें सिंपल पास्ट लगाने के लिए वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज किया है। और ऐसे दूसरा एग्जाम्पल देखिए, patient had died before the doctor came. अब बताओ कौन सा एक्शन पहले पूर-, पूरा हुआ है इसमें, कि पेशेंट डॉक्टर के आने से पहले रोगी मर गया, तो रोगी मरा पहले है, डॉक्टर बाद में आया है, तो इसलिए पेशेंट, ये जो इस क्लॉज में काम पहले हुआ है पेशेंट के मरने वाला, तो इसलिए इसमें पास्ट परफेक्ट का यूज किया गया है, और जो काम बाद में हुआ है उसमें सिंपल पास्ट टेंस का यूज किया गया है। ऐसे तीसरा देख लीजिए, I had written a letter before he came, उसके आने से पहले मैंने एक पत्र लिख लिया, तो मेरा पत्र लिखने का काम पहले पूरा हो गया, इसलिए इसमें पास्ट परफेक्ट का यूज किया गया है। डी देखिए, आफ्टर they had gone, मतलब उनके जाने के बाद मैं बैठ गया और मैंने आराम किया, उनके जाने के बाद। तो बताओ कौन सा एक्शन पहले हुआ, उनके जाने के बाद बैठा हूं ना, तो इसका मतलब वो पहले चले गए, तो इसलिए आफ्टर वाला जो क्लॉज है इसमें पास्ट परफेक्ट का यूज किया गया है, और दूसरा वाला क्लॉज में सिंपल पास्ट टेंस का यूज किया गया है। और देखिए ई देखिए, he died after he had been ill a long for a long time, इसमें फॉर रह गया था, फॉर ए लॉन्ग टाइम, तो यानी लंबे समय तक बीमार रहने के बाद मरा वो। तो बताइए कौन सा काम पहले हुआ, वो पहले लंबे समय तक बीमार रहा, तो इसलिए इसमें पास्ट परफेक्ट है ही हैड बीन इल में, और चूंकि मरा बाद में वो, इसलिए इसमें सिंपल पास्ट टेंस है। और भी कंपेयर कर लीजिए, देखिए यहाँ पर कि वे, अ, ध्यान से हमें सिर्फ ये देखना है कि देखिए जब कनेक्टर लगा होता है किसी क्लॉज में तो हमें सिर्फ इतना देखना है कि कौन से वाले क्लॉज में जो एक्शन है वो कंप्लीट हुआ है। और वैसे भी बोर्ड एग्जाम्स में जो फिल इन द, अ, हमें, अ, fill in the blanks with the correct form of the verb भरना होता है, एक ब्लैंक खाली होता है, एक, अ, एक वाला क्लॉज ऑलरेडी भरा हुआ है, तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि कैसे फॉर एग्जांपल आप कैसे इसको पकड़ सकते हैं। जैसे मान लीजिए ये एग्जांपल को देखिए कि when I reached the station the train had already left. अब मान लीजिए उसमें पेपर में क्या होगा कि हो सकता है कि ये वैन वाला जो क्लॉज है ये फिल्ड है यहाँ पर, और इधर वाला जो क्लॉज है ट्रेन वाला ये खाली हो, हेड केवल ऑलरेडी लगा हुआ हो और ब्रैकेट में लीव वर्ब लिखा हुआ हो। तो आप देख लें कि वैन लगा हुआ है, पास्ट सिंपल टेंस है, तो उस सेकंड वाला जो क्लॉज है वहाँ पर अब एक्शन की स्थिति नोटिफाई कर लीजिए, अगर वो उससे पहले कंप्लीट हो गया तो पास्ट परफेक्ट लगाना है। जैसे जब मैं स्टेशन पहुंचा तो ट्रेन ऑलरेडी यानी पहले ही जा चुकी थी, तो काम पहले, जब आप स्टेशन पहुंचे तो ट्रेन क्या ट्रेन मिली नहीं मिली आपको वहां पर, क्योंकि ट्रेन तो पहले ही जा चुकी थी, तो ये काम पहले हुआ है इसलिए इसमें पास्ट परफेक्ट लगा हुआ है हेड के साथ लेफ्ट, और वेन वाला क्लॉज सिंपल पास्ट टेंस। अब देखो इसी को मैं दूसरे तरीके से कहा है यहाँ पर दूसरा इसका जो एग्जाम्पल है वो देखिए, I reached the station after the train had left. मैं स्टेशन पहुँचा गाड़ी जाने के बाद, मैं स्टेशन पहुँचा गाड़ी जाने के बाद, तो ऑफकोर्स गाड़ी पहले गई है, तो चूँकि इसमें काम पहले हुआ है, ट्रेन के जाने के बाद पहुँचा ना, ट्रेन पहले गई इसलिए Past Perfect Tense और इसमें सिंपल पास्ट टेंस। इसको और देख लीजिए, ऐसी सी वाला है कि I did not reach the station until after the train had left. मैं तब तक स्टेशन नहीं पहुँचा तब तक गाड़ी ना चली गई हो, यानी गाड़ी चली गई पहले जब मैं स्टेशन पहुँचा। तो ऐसे ही डी वाला क्लॉज देख लीजिए, the train had left before I reached the station. मेरे स्टेशन पहुँचने से पहले गाड़ी चली गई। वही वाली बात है कि इसमें एक्शन पहले हुआ, गाड़ी पहले गई और आप स्टेशन बाद में पहुँचे। तो जिसमें एक्शन पहले कंप्लीट हुआ वह पास्ट परफेक्ट लगाना है और जिसमें एक्शन बाद में कंप्लीट हुआ उसमें सिंपल पास्ट टेंस समय लगाना है। ऐसे ही एग्जाम्पल यहाँ पर कंपेयर करने के लिए भी दिया है। When we got to the hall, जब हम हॉल में पहुँचे तो सेमिनार शुरू हो चुका था, सेमिनार पहले ही शुरू हो गया था, इसलिए यहाँ पास्ट परफेक्ट और यहाँ पर गॉट वर्ब की second form simple past tense. ऐसे बी एग्जाम्पल देखिए, we got, we got to the hall after the seminar had started. Seminar शुरू होने के बाद हम हॉल पहुँचे, तो यहाँ पर भी सेमिनार पहले शुरू हुआ है, तो इसलिए इसमें भी Past Perfect Tense यहाँ दिया हुआ है। ऐसे तीसरा देख लीजिए, we did not get to the hall until after the seminar has started. हम कब तक नहीं पहुँच पाए जब तक कि सेमिनार शुरू ना हो गया हो, तो सेमिनार शुरू हुआ फिर हम पहुँचे। और चौथा देख लीजिए, seminar had started before we got to the hall. हमारे हॉल पहुँचने से पहले सेमिनार शुरू हो गया, तो सेमिनार का काम पहले पूरा हुआ, तो यहाँ पास्ट परफेक्ट और we got simple past tense, क्योंकि इसमें एक्शन बाद में पूरा हुआ। तो एक्शन दोनों में पूरा होता है, लेकिन जिसमें, जिस क्लॉज में एक्शन पहले पूरा होता है उसमें पास्ट परफेक्ट लगाना है, और जिस क्लॉज में एक्शन बाद में कंप्लीट होगा उसमें हमें लगाना है सिंपल पास्ट टेंस। चलिए अब हम बात करते हैं इसके सेकंड यूज के बारे में। देखिए, Past Perfect Tense is used with such verbs. कुछ वर्ब्स हैं जैसे होप है, एक्सपेक्ट है, थिंक है, इंटेंड है, मीन, सपोज है और वांट है। इन वर्ब्स के साथ हम पास्ट परफेक्ट लगाते हैं कब, लेकिन to indicate that a past hope, यानी कि पास्ट की कोई होप बताने के लिए या एक्सपेक्टेशन या इंटेंशन या डिजायर बताने के लिए जो पूरी नहीं हो पाई, यानी पास्ट की कोई इच्छा थी जो पूरी नहीं हुई, हो पाई, तो इन वर्ब्स के साथ हम Past Perfect Tense यूज करेंगे। अब कैसे देखिए, फॉर एग्जाम्पल कि बी हैड होप्ड, देखो यहाँ मैंने होप के साथ पास्ट परफेक्ट लगाया है, क्यों? क्योंकि शायद ये होप जो, ये होप जो थी वो पूरी नहीं हो पाई। देखिए बी हैड होप्ड दैट, हमने उम्मीद की थी कि you would be able to visit us, कि आप हमारे पास आओगे, आप हमें विजिट करोगे, मतलब लेकिन उसने विजिट नहीं किया, तो ऐसी ये होप थी जो पूरी नहीं हो पाई। ऐसी देखिए बी देखिए, मैंने यहाँ मींट के साथ लगाया है, तो I had meant या intended to call on you, मतलब मेरा इरादा आपको कॉल करने का था, but was prevented from doing so, लेकिन मैं ऐसा नहीं कर पाया। यहाँ पर भी इसलिए हैड के साथ थर्ड फॉर्म इंटेंडेड का यूज हुआ है। ऐसी सी देखिए, सी हैड थॉट, थिंक के साथ थर्ड फॉर्म, तो she had thought of paying us a visit, उसने सोचा था कि वो हमारे पास आएगा, But the bad weather made her change her plans, लेकिन बुरे मौसम की वजह से उसने प्लान बदल दिया। ऐसे ही I had not expected that she would fail, तो यहाँ पर भी देखिए उम्मीद नहीं थी कि वो फेल हो जाएगी, लेकिन वो फेल हो गई। ऐसे ही they had wanted to help, वो मदद करना चाहते थे but couldn't get here in time, लेकिन समय पर नहीं पहुँच पाए। तो ये वर्ब्स हैं, इनके साथ Past Perfect लगता है जब हम कोई ऐसी पास्ट होप, इंटेंशन, डिजायर के बारे में बात करते हैं जो पूरी नहीं हो पाई। चलिए अब हम बात करते हैं तीसरे यूज के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट है Past Perfect Tense का। The Past Perfect Tense is use with the condition of type third. देखिए तीसरे तरह की कंडीशन जिसको हम कहते हैं अनफुलफिल्ड या इम्पॉसिबल कंडीशन, if से शुरू होती है कंडीशन, तो इफ वाला जो क्लॉज होता है उसमें हमें Past Perfect Tense लगाना है। इफ वाले क्लॉज यानी सबऑर्डिनेट क्लॉज में, उस कंडीशनल क्लॉज में, और जो फिर जो प्रिंसिपल क्लॉज होगा उसका दूसरा वाला क्लॉज उसमें लगेगा would oblique should oblique could, उसके बाद हैव और मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म। जैसे देखिए कि if we had started in time, अगर हम समय पर चले होते तो we would have caught the train, हमने ट्रेन पकड़ ली होती। ये इम्पॉसिबल कंडीशन है, पूरी नहीं हो सकती क्योंकि हम समय पर नहीं चले, हमने ट्रेन मिस कर दी। तो यहाँ पर ये, ये कंडीशन if वाला जो क्लॉज है Past Perfect है, और उधर देखिए वुड के साथ है और वर्ब की थर्ड फॉर्म हमने यूज की है। अगर आप कोई ऐसा सेंटेंस पाते हैं जिसमें वुड have के साथ एक क्लॉज में थर्ड फॉर्म दे रखी है, तो ऑफकोर्स if है उस दूसरे क्लॉज में इफ से शुरू हो रहा है, तो वहां Past Perfect Tense का हमें यूज करना है। दूसरा एग्जाम्पल देखिए, if the police had come a little before, अगर पुलिस थोड़ा और जल्दी आ जाती तो क्रिमिनल वुड have, तो the criminal would not have gone away, तो अपराधी नहीं जा पाता भाग करके, लेकिन वो चला गया, पुलिस लेट आई। तो यह Past Perfect Tense देखिए हैड कम लगाया और अदर वुड not have और वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो ये एक अनफुलफिल्ड कंडीशन है, ये तीसरी वाली कंडीशन जो है। तीसरा एग्जाम्पल देख लीजिए, had the student studied honestly. यहाँ पर एक, एक विशेष नियम की बात की गई है। देखिए अगर हम चाहें तो हैड को सब्जेक्ट से पहले लगा करके भी हम इफ का सेंस दे सकते हैं। तो हैड द स्टूडेंट स्टडीड का मतलब है if the student had studied, अगर बच्चे ने, छात्र ने ईमानदारी से पढ़ाई की होती तो ही वुड have succeeded, तो वो पास हो गया होता, लेकिन उसने ईमानदारी से पढ़ाई नहीं की, इसलिए ये एक अनफुलफिल्ड कंडीशन है। चौथा ऐसे ही if I had known, अगर मुझे पता होता लेकिन मुझे पता नहीं था कि आप हॉस्पिटल में, तो I would have gone to visit you, तो मैं आपसे मिलने जरूर आता। तो इस तरीके से इस अनफुलफिल्ड कंडीशन में जो इफ वाला क्लॉज है वहां Past Perfect लगता है, और जो दूसरा प्रिंसिपल क्लॉज है उसमें वुड या शुड या कुड के साथ हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगती है।
चलिए अब हम बात करते हैं चौथे यूज के बारे में। देखिए Past Perfect Tense used with if only या I wish, दोनों का मतलब होता है काश, टू एक्सप्रेस एन एक्शन। ये हम ऐसे एक्शन को व्यक्त करने के लिए यूज करते हैं that was suppose to be done in the past, जो भूतकाल में करना चाहिए था लेकिन वो नहीं हो पाया, इसलिए अब रिग्रेट है। तो if only और I wish दोनों का मतलब होता है काश, और इनके साथ जो क्लॉज लगा हुआ है उसमें हम Past Perfect Tense का यूज करेंगे। कब करेंगे? जब हम ऐसे एक्शन की बात, अ, करेंगे, अ, जो कंप्लीट हो जाना चाहिए था पास्ट में, जो लेकिन नहीं हो पाया। जैसे if only I had known his name, काश मुझे उसका नाम पता होता, लेकिन मुझे उसका नाम नहीं पता। ऐसे ही if only I had seen the thief, काश मुझे चोर, काश मैंने चोर को देखा होता, इसलिए चोर को मैंने देखा नहीं, इसलिए मैं उसको आइडेंटिफाई भी नहीं कर पाया। I wish काश I had worked hard, काश मैंने बहुत मेहनत की होती, लेकिन मैंने मेहनत नहीं की, शायद इसलिए फेल हो गया। I wish I had not telephone her, काश मैंने उसे फोन नहीं किया होता, लेकिन मैंने उसे फोन किया, इसलिए कोई प्रॉब्लम हो गई। तो इस तरीके से I wish या if only काश के सेंस में हम बनाते हैं, इनका अर्थ होता है काश, और ये उस कंडीशन के लिए यहाँ बनाया गया है, उस एक्शन के लिए जो पास्ट में, अ, ये सपोज किया गया था कि वो एक्शन हो जाना चाहिए था लेकिन वो नहीं हो पाया। तो इस तरीके से हम I wish और if only के साथ Past Perfect Tense का यूज करते हैं। चलिए अगला बात करते हैं, इसका फिफ्थ यूज है लास्ट। देखिए Past Perfect Tense is used in indirect speech while changing present perfect tense and past indefinite tense in the direct speech. देखिए डायरेक्ट स्पीच का कोई सेंटेंस अगर उसमें प्रेजेंट परफेक्ट टेंस दिया हुआ है या फिर पास्ट इंडेफिनिट टेंस दिया हुआ है, यानी वर्ब की सेकंड फॉर्म लगी हुई है पास्ट इंडेफिनिट टेंस, या प्रेजेंट परफेक्ट हैज के साथ वर्ब थर्ड दी हुई है, तो उसको अगर हम इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करेंगे तो दोनों ही प्रेजेंट परफेक्ट भी और पास्ट इंडेफिनिट को भी हमें Past Perfect Tense में बदलना होता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे he said I left the school a few months ago, यहाँ देखिए लेफ्ट है सिंपल पास्ट टेंस, जब ये इनडायरेक्ट में चेंज होगा ये वाक्य तो he said that, तो यहाँ लेफ्ट जो है वर्ब की सेकंड फॉर्म, इसको हमने Past Perfect में बदला, देखिए हैड लेफ्ट लगाया यहाँ पर। और ऐसी अगले सेंटेंस में देखिए the teacher said to me you have done, तो यहाँ देखिए प्रेजेंट परफेक्ट है, इसका भी इनडायरेक्ट में चेंज किया तो teacher told me that had done कर दिया, देखो यहाँ पर भी इसको भी हमने Past Perfect Tense में हमने चेंज किया है। तो इस तरीके से, अ, डायरेक्ट स्पीच के सेंटेंस में प्रेजेंट परफेक्ट या पास्ट सिंपल टेंस होने पर वो Past Perfect में बदल दिया जाता है। चलिए अब हम प्रैक्टिस करते हैं, बोर्ड बेस्ड प्रैक्टिस है, जिस तरीके से बोर्ड में प्रश्न पूछे जाते हैं टेंस बेस्ड। तो पहला जो सेंटेंस है वो ये है इसमें कि he blank space lose his new knife shortly after he had bought it. तो देखो मैं ये बात कर रहा था कि देखिए मान लीजिए अगर दो क्लॉज में आफ्टर से जुड़ा हुआ, अगर ये बिफोर से भी जुड़ा होता तो यहाँ देखिए आफ्टर से जुड़ा हुआ है और इसमें देखिए हेड के साथ थर्ड है, तो ये पास्ट परफेक्ट है ऑफ कोर्स, तो आप निश्चित तौर पर आपको अगला वाला जो क्लॉज है उसमें आपको सिंपल पास्ट टेंस यूज करना है। अभी हमने बात की थी ना, जिस क्लॉज में एक्शन पहले होगा उसमें पास्ट परफेक्ट और बाद में उसमें सिंपल पास्ट टेंस। तो देखिए उसने अपने नए चाकू को कब खोया, shortly after he bought it, उसके खरीदने के बाद। तो पहले उसने खरीदा तो इसमें पहले एक्शन हुआ इसलिए इसमें पास्ट परफेक्ट, और बाद में चूंकि ये भी एक्शन कंप्लीट हो गया, चाकू खो गया, तो इसलिए इसमें पास्ट सिंपल टेंस लगाना है और इसकी सेकंड फॉर्म होती है लॉस्ट, तो लॉस्ट इसका करेक्ट आंसर है। अब इसका बी देखिए, after Columbus blank discover America he return to Spain. अब देखिए दोनों क्लॉज आफ्टर से जुड़े हुए हैं, यहाँ दूसरा देख लीजिए वर्ब की सेकंड फॉर्म है, सिंपल पास्ट टेंस है, तो उधर आपको पास्ट परफेक्ट लगाना है। और देखिए सेंस देख लीजिए, कोलम आफ्टर कोलंबस यानी कोलंबस के अमेरिका को खोज करने के बाद वो स्पेन लौटा, तो पहले खोज की तो एक्शन इसमें पहले कंप्लीट हुआ इसलिए हैड के साथ थर्ड लगेगी, had discovered here. C before they move to Udaipur, यहां देखिए बिफोर से जुड़े हुए हैं दो क्लॉज, एक में देखो सिंपल पास्ट है तो इधर हमें Past Perfect Tense का यूज करना है। और सेंस देखते हैं, before they move to Udaipur, उनके उदयपुर मूव करने से पहले उन्होंने हर चीज बेच दी, तो पहले ऑफकोर्स इसमें एक्शन पहले कंप्लीट हुआ है तो यह Past Perfect Tense लगाना है हैड के साथ थर्ड, तो had sold everything, had sold इसका करेक्ट आंसर है। चौथा देखिए D, if you reach the station in time you would have met your friend. तो यहां देख लीजिए दूसरे वाले क्लॉज को, वुड के साथ हैव और थर्ड फॉर्म लगी हुई है ना, तो बताइए ऐसा कौन सी क्लॉज में होता है जब सेंटेंस if से जुड़ रहा हो और एक क्लॉज में प्रिंसिपल क्लॉज में वुड have के साथ थर्ड हो, तो ऑफकोर्स ये थर्ड वाली जो कंडीशन है अनफुलफिल्ड उसमें ऐसा होता है, और उसमें इफ वाला क्लॉज में क्या लगाते हैं, Past Perfect Tense. तो यहाँ हैड के साथ थर्ड लगेगी, तो if you had reached the station. पांचवा एग्जाम्पल देखिए, the car stopped because a tree fall across the road. अब देखिए कार क्यों रुक गई, क्योंकि पेड़ रोड पर पहले ही गिरा पड़ा था, तो इसलिए हैड फॉलन लगेगा यहां पर। एफ देख लीजिए, द हाँ, Peter did not know that, Peter को ये पता नहीं था, दैट लगा हुआ है यहाँ पर, his brother win a scholarship. तो ये नो जो एक्शन है इससे पहले एक और एक्शन देखिए, पीटर को क्या पता नहीं था कि उसके भाई ने स्कॉलरशिप जीत ली है, तो यानी ये काम उससे पहले कंप्लीट हो गया, तो his brother had won a scholarship, तो हैड वन इस सेंटेंस में हमें फिल करना है। और जी में देखिए, he said that, तो एक तरह का ये इनडायरेक्ट स्पीच का वाक्य है, he said that he could not write anything because he had lost his pen, क्योंकि वो अपना पेन खो चुका था। और ऐसे ही H, He said that, तो यहाँ पर भी सेड लगा हुआ, ये भी एक तरह से इनडायरेक्ट स्पीच का सेंटेंस है। तो he said that he had written to me a month previously, वह मेरे लिए लिख चुका था एक महीने पहले। तो यानी, अ, जैसे हमने अभी बात की थी डायरेक्ट स्पीच का कोई सेंटेंस प्रेजेंट परफेक्ट हो या पास्ट सिंपल, दोनों को पास्ट परफेक्ट में बदलते हैं, तो यहाँ पर, यहाँ पर हेड के साथ हमें थर्ड लगाना है। और आई देखिए, before he moved away from lawn, यानी lawn, before he moved away from the lawn he blank space pick some roses. तो देखिए लॉन में, लॉन से जाने से पहले, तो यहाँ देखिए बिफोर वाले क्लॉज में सिंपल पास्ट लगा हुआ है, तो ऑफकोर्स अगले सेंटेंस में हेड के साथ थर्ड लगाना है। क्योंकि देखिए लॉन से जाने से पहले उसने कुछ रोजेस पिकअप कर लिए, ये काम पहले हो गया, तो हेड पिक्ड इसमें हमें लगाना है आई में। और जे जो लास्ट सेंटेंस है, द रूम वॉज डर्टी, कमरा बहुत गंदा था, nobody clean it for a long time, for sense लगा हुआ, लंबे समय तक किसी ने इसे साफ नहीं किया था, तो नोबडी हैड क्लीन्ड इट, तो हेड के साथ हमें थर्ड फॉर्म इसमें यूज करना है। तो इस तरीके से आज के वीडियो में हमने बात की Past Perfect Tense के सभी महत्वपूर्ण यूजेस के बारे में। उम्मीद है आज का वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। Thank you for watching and listening.